Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं पराबैंगनी किरणें यानी अल्ट्रावायलेट रेंज के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, यदि आप टीजीटी, पीजीटी, यूपी टीजीटी, पीजीटी या अन्य स्टेट के TGT, PGT and LT, KVS, NVS किसी भी Physicaleducation के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो दोस्तों मेरे चैनल पे आप सभी वीडियो को सिलेबस के अकॉर्डिंग वॉच कर सकते हैं। मेरे चैनल पे सभी वीडियोज आपके Physicaleducation सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज हैं। तो दोस्तों आप अपनी बेहतर तैयारी के लिए मेरे सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स अभी बचे हुए हैं उन सबको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करूंगी और आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का सीरीज भी लाऊंगी। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पराबैंगनी किरणें अल्ट्रावायलेट रेंज क्या है। दोस्तों पराबैंगनी किरणें, जैसा कि आप सभी को विदित होगा कि पराबैंगनी किरणें जो है सूर्य की किरणों द्वारा उत्सर्जित होती हैं। इन सूर्य की किरणों में इंफ्रारेड किरण की मात्रा अधिक होती है और पराबैंगनी किरणों की मात्रा कम होती है। यह किरणें द्रवित मरकरी को उच्च ताप पर गर्म करने पराबैंगनी किरणों की तरंग लंबाई के समान किरणें उत्सर्जित करती हैं, जिसे मानव अपनी आंखों द्वारा ग्रहण करे तो उसे किसी प्रकार का क्षति नहीं होती है। यानी कि इन किरणों को मानव अपनी आंखों से ग्रहण कर सकता है, कोई क्षति नहीं होगी। इसमें किरणों की लंबाई उनतालीस सौ एम्पियर से एक सौ छत्तीस एम्पियर यूनिट होती है। दोस्तों इसके उपचार के लिए इनकी तरंगों की लंबाई निम्न प्रकार से प्रयोग की जाती है, जैसे कि त्वचा की ऊपरी सतह यानी एपिडर्मिस के लिए उनतीस सौ से अठारह सौ उनचास एम्पियर यूनिट एंड त्वचा की अंदरूनी परत डर्मिस के लिए तैंतीस सौ एम्पियर से उनतीस सौ एम्पियर यूनिट एंड त्वचा की अंदरूनी उससे भी अंदरूनी परत जो होती है जिसमें रक्त वाहिकाएं नलिकाएं पाई जाती हैं, उनके लिए उनतालीस सौ एम्पियर से तैंतीस सौ एम्पियर यूनिट तरंगों की लंबाई का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इन पराबैंगनी किरणों के चिकित्सा से प्रभाव क्या पड़ता है, तो यह इसमें रक्त नलिकाओं में रक्त प्रवाह बढ़ता है एंड ऊतकों में रासायनिक लवणों का चय अपचय बढ़ जाता है। संक्रमण होने की संभावना कम होता है इसमें, क्योंकि ये प्राकृतिक रूप से होता है एंड घाव भरने में सहायता मिलती है। सूर्य की किरणों से प्राप्त विटामिन डी त्वचा में वसा संग्रह के रूप में जमा होता है। पुरानी चोटों के लिए यह सबसे प्रभावी चिकित्सा विधि है।
त्वचा घाव के लिए यह प्रभावी होता है। इस प्रकार दोस्तों हम पराबैंगनी किरणों के बारे में कुछ बेसिक जानकारी जानें। आई होप कि दोस्तों ये आपको अच्छा लगा होगा, आपके लिए इफेक्टिव नॉलेज होगा। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिले, जिससे जो भी टॉपिक्स बचे हुए हैं मैं स्टेप बाय स्टेप उन सभी वीडियो को ला सकूं। एंड दोस्तों आपको जो भी वीडियो जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए उस टॉपिक को आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं उसको पूरा करने की ज़रूर कोशिश करूंगी। एंड जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं, डोपिंग बचा हुआ है अभी, डोपिंग से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं उसको सबको कवर करूंगी, चाहे डोपिंग का इतिहास हो, कब से शुरू हुआ और कितने खिलाड़ी अब तक डोपिंग के रूप में पाए गए हैं और कितने प्रकार होते हैं, सबके बारे में डिटेल में बताऊंगी दोस्तों। बस आप मेरे चैनल पे बने रहिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तक के लिए जय हिंद।